नमस्कार दोस्तों, employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। जैसा कि आप सभी को यहाँ पर अपडेट मिल ही गया होगा कि आने वाली 20 ग्यारह 2021 को CBT central board of trustee की यहाँ पर एक बैठक है, जिसमें उम्मीदें जताई जा रही है कि ईपीएस 95 पेंशन धारकों की पेंशन वृद्धि को लेकर भी यहाँ पर जो है मुद्दे उठ सकते हैं। इसी को लेकर ईपीएस 95 पेंशन धारकों की जो चार सूत्री डिमांड है उसको लेकर कमांडर अशोक राउत जी ने CBT सदस्यों को यहाँ पर प्रपत्र लिखा है। ईपीएस 95 पेंशनर्स बचाओ अभियान के अंतर्गत माननीय NAC चीफ़ कमांडर अशोक रावत ने सभी CBT सदस्यों को पत्र लिखा है और अपने पत्र में उन्होंने दिनांक 20 ग्यारह 2021 को संपन्न होने वाली CBT की बैठक में मिनिमम पेंशन 7500 प्लस डीए मंजूर करवाने हेतु निवेदन किया है और साथ ही मिनिमम पेंशन 7500 प्लस डीए पेंशन फंड से प्रदान करना किस तरह से संभव है, ये भी एक टेबल के माध्यम से यहाँ पर जो है बताया है। जैसा कि इस टेबल की कॉपी आप यहाँ स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जिसमें पूरे डाटा के साथ यहाँ पर सभी CBT सदस्यों को इस बात की जानकारी दी गई है कि जहाँ पर ईपीएफओ का कहना है कि ईपीएफओ के पास पैसे नहीं है, बजट की कमी है, तो वर्तमान में ईपीएफओ के पास जो बजट है उसी में यहाँ पर जो है किस तरह से ईपीएस 95 पेंशन धारकों की जो चार सूत्री डिमांड है, मिनिमम पेंशन 7500, मेडिकल सुविधा, हायर पेंशन और उन पेंशन धारकों को न्यूनतम 5000 पेंशन देना जिन्हें इस योजना में शामिल नहीं किया है, वो कैसे पॉसिबल हो सकता है। हालांकि इस टेबल के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो हम जल्दी ही यहाँ पर लेकर आएंगे, इस टेबल को थोड़ा समझेंगे और फिर आपको समझाने का प्रयास यहाँ पर करेंगे। इसी पत्र में ईपीएफओ के दिनांक 31/5/2017 के अंतरिम पत्र को वापस लेकर उच्च पेंशन की मांग को मंजूर करने का मुद्दा भी उठाया गया है और पत्र में आगे यह भी लिखा गया है कि ईपीएस 95 पेंशन धारकों की मांगे शीघ्र मंजूर की जाए, जिससे कि पेंशनर्स को बचाया जा सके और बुल्ढाना में जो पिछले तीन वर्षों से क्रमिक अनशन जारी है उसे भी सम्मानपूर्वक समाप्त किया जा सके। इस संदर्भ में 4 मार्च 2020 का पत्र भी जोड़कर यहाँ पर सभी सदस्यों को दिया गया है। 5/10/2021 को कमांडर अशोक राउत NAC की केंद्रीय टीम के साथ दिल्ली में CBT सदस्य व भारतीय मजदूर संघ के अध्यक्ष श्री एच जे पांड्या व माननीय CBT सदस्य व हिंदू मजदूर सभा के महासचिव श्री हरभजन सिंह सिद्धू, एटुक के CBT सदस्य प्रतिनिधि आदि से यहाँ पर जो है मिले थे व उनसे चर्चा की थी। पेंशन के मुद्दे पर केवल चर्चा नहीं, अब निर्णय को लेकर ईपीएस 95 पेंशन धारकों की चार सूत्री मांगों को मंजूर करने का समय आ गया है, यह निवेदन कर उन्हें ज्ञापन सौंपा था और उसी के संबंध में जो कॉपी और ज्ञापन सौंपे थे उनकी भी कॉपी यहाँ पर जो है भेजी गई है। तो जो प्रपत्र यहाँ पर EPS 95 national agitation committee की ओर से central board of trustee employee provident fund organisation के सभी सदस्यों को भेजा गया है, उसकी कॉपी भी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जिसमें कि डिटेल के साथ पॉइंट वाइज पॉइंट सभी ईपीएस 95 पेंशन धारकों की डिमांड और उन्हें किस तरह से मंजूर किया जा सकता है ये यहाँ पर बताया गया है।
तो दोस्तों, यही एक अपडेट जो E P S ninety five pension धारकों के अकॉर्डिंग निकल कर आ रहा था, आज के इस वीडियो में आपको यहाँ पर जानकारी दी। आई होप कि आज के इस वीडियो में दी गई ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह से PF पेंशन सरकारी योजनाओं से जुड़े नए लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल employee khabar को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा employee khabar चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।